दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल ishastitchinghelp में। इस वीडियो में साढ़े चौंतीस इंच कमर की fitting pant cutting करने का सबसे आसान तरीका देखेंगे, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। तो चलिए दोस्तों पैंट का नाप देख लेते हैं। लंबाई है छत्तीस इंच, हिप है उनचालीस इंच, कमर साढ़े चौंतीस इंच, मोहरी चौदह इंच, जांघ साढ़े चौबीस इंच और घुटना है अठारह इंच। तो इन्हीं नापों से दोस्तों आज हम fitting pant ki cutting करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर एक सीधी लाइन करेंगे। पैंट की लंबाई है छत्तीस इंच। तो सबसे पहले देखिए इंची टेप को यहाँ जहाँ से लाइन किए हैं वहाँ से एक इंच ऊपर की तरफ निकालेंगे, क्योंकि हम यहाँ पर डेढ़ इंच का बेल्ट लगाएंगे। यदि आप सवा इंच का बेल्ट लगाएंगे तो ऊपर की तरफ पौन इंच निकालेंगे और डेढ़ इंच का बेल्ट लगाएंगे तो ऊपर की तरफ एक इंच निकालेंगे। यहाँ पर इसके बाद हम लंबाई का निशान लगा लेंगे। तो पैंट की लंबाई है छत्तीस, तो यहाँ पर हम छत्तीस इंच पे निशान लगाएंगे। इसके बाद ढाई इंच फोल्डिंग के लिए लेंगे। इसके बाद घुटने का निशान लगाएंगे। तो घुटने का निशान हम लंबाई के हिसाब से लगाते हैं। तो पैंट का लंबाई है छत्तीस और छत्तीस का हाफ करेंगे तो अट्ठारह इंच और इसमें हाफ इंच प्लस करेंगे तो साढ़े अट्ठारह इंच। तो यहाँ पर हम साढ़े अट्ठारह इंच पे घुटने का निशान लगाएंगे। इसके बाद लटक का निशान लगाएंगे। तो सबसे पहले इंची टेप को नीचे लाएंगे। ये देखिए इस तरह से जहाँ से लाइन किए हैं वहाँ से हम नीचे रखेंगे और यहाँ पर हम लटक का निशान हिप के हिसाब से लगाएंगे। तो पैंट का जो हिप है वो उनचालीस इंच है और उनचालीस का चौथा हिस्सा करेंगे पौने दस इंच, लेकिन यहाँ पर हम हाफ इंच माइनस करेंगे और सवा नौ इंच पे लटक का निशान लगाएंगे। सेम निशान यहाँ पर भी लगा लेंगे नौ इंच और ऊपर की तरफ इंची टेप को एक इंच निकालेंगे और घुटने का निशान लगाएंगे साढ़े अट्ठारह और छत्तीस इंच लंबाई का निशान और ढाई इंच फोल्डिंग के लिए। दोस्तों कटिंग और स्टिचिंग का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि आने वाले हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। इसके बाद कोर से ये देखिए कोर से हम हाफ इंच एक्स्ट्रा निशान लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से एक्स्ट्रा निशान लगा लेंगे हाफ इंच और यहाँ पर जांग का निशान लगाएंगे। जांग है साढ़े चौबीस इंच, तो साढ़े चौबीस का हाफ करेंगे सवा बारह इंच। तो यहाँ पर ये देखिए जहाँ से हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा निशान लगाया है वहाँ से हम सवा बारह इंच इंची टेप को रखेंगे। ये देखिए इस तरह से, और यहाँ पर सवा बारह इंच में हम जांग का निशान लगाएंगे। उसके बाद फ्लाई का निशान हम डेढ़ इंच लेंगे। उसके बाद इस तरह से हम सेंटर कर लेंगे और जब सेंटर करेंगे तो यहाँ कोर से करेंगे। ये देखिए इस तरह से।
इसके बाद सेंटर से कोर तक कितना है देखेंगे तो ये देखिए सवा छः इंच और एक सूत। तो यहाँ पर हम कमर के पास भी सवा छः इंच और एक सूत पे सेंटर का निशान लगाएंगे। घुटने के पास भी इस तरह से हम निशान लगा लेंगे सेंटर का, और मोहरी के पास भी सेंटर का निशान लगा लेंगे। इसके बाद फ्लाई से सेंटर तक कितना है देखेंगे तो यहाँ पर आ रहा है ये देखिए सवा पाँच इंच और एक सूत। तो यहाँ पर कमर के पास हम हाफ इंच माइनस करके निशान लगाएंगे। तो सवा पाँच इंच और एक सूत में हाफ इंच माइनस करेंगे तो पौने पाँच इंच और एक सूत। तो यहाँ से हम पौने पाँच इंच एक सूत पे निशान लगाएंगे। फ्लाई को हाफ इंच डाउन करेंगे तो ये देखिए इस तरह से हाफ इंच डाउन कर लेंगे। और जांग वाले लाइन से हम ऊपर की तरफ दो इंच पे एक निशान लगाएंगे, ये देखिए इस तरह से, और फ्लाई को राउंड करेंगे इस तरह से। इसके बाद कमर का निशान लगाएंगे तो पैंट का जो कमर है साढ़े चौंतीस इंच, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं साढ़े चौंतीस इंच। ये देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर लिख दिया है साढ़े चौंतीस। तो पैंट का कमर है साढ़े चौंतीस इंच और साढ़े चौंतीस का चौथा हिस्सा करेंगे साढ़े आठ इंच और एक सूत। तो यहाँ पर सबसे पहले ये देखिए हाफ इंच दबाव के लिए लेंगे, जो फ्लाई की तरफ दबाव रहता है हाफ इंच, तो वहाँ पर हम हाफ इंच इस तरह से निशान लगा लेंगे। उसके बाद कमर का चौथा हिस्सा लेंगे साढ़े आठ इंच और एक सूत। इसके बाद हम हाफ इंच दबाव के लिए और निशान लगाएंगे, जो साइड दबाव रहता है उसके लिए हाफ इंच निशान लगाएंगे। इसके बाद हम पॉकेट का निशान लगाएंगे, ये देखिए इस तरह से यहाँ से हम पॉकेट का निशान लगाएंगे। इसके बाद पॉकेट के लिए नीचे की तरफ हम पौने सात इंच लेंगे, तो ये देखिए इस तरह से पौने सात इंच निशान लगाएंगे। इसके बाद जांघ से कमर तक हम जब शेप देंगे तो राउंड फंटी से शेप देंगे, ये देखिए इस तरह से। और जब शेप देंगे तो जहाँ से हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा निशान लगाया है वहाँ से हम शेप देंगे कमर तक। पॉकेट के निशान को भी इस तरह से हम सीधा कर लेंगे। इसके बाद घुटने का निशान लगाएंगे तो घुटना है 18 इंच और 18 का हाफ करेंगे 9 इंच, 9 का हाफ करेंगे साढ़े चार इंच। तो सेंटर से हम साढ़े चार इंच इधर लेंगे और साढ़े चार इंच इधर लेंगे तो 9 इंच। तो ये देखिए इस तरह से निशान लगाएंगे 18 इंच को। इसके बाद हम मोहरी का निशान लगाएंगे, मोहरी है 14 इंच, तो 14 का हाफ करेंगे 7 इंच और 7 का हाफ करेंगे साढ़े तीन। तो सेंटर से हम साढ़े तीन इंच इधर लेंगे और साढ़े तीन इंच इधर लेंगे तो 7 इंच। ये देखिए इस तरह से निशान लगाएंगे मोहरी का। इसके बाद मोहरी से जांघ तक जब शेप देंगे तो राउंड फंटी से देंगे।
इसके बाद राउंड फंटी को पलटी करेंगे इस तरह से और इस साइड भी शेप देंगे। पॉकेट के पास इस तरह से कट लगाएंगे और नीचे की तरफ भी इस तरह से कट लगा लेंगे ताकि जब हम स्टिचिंग करेंगे तो हमें ज़्यादा आसानी होगी। यहाँ पर ये देखिए फ्लाई के पास भी कट लगा लेंगे। यहाँ पर बैक पार्ट की कटिंग करेंगे, ऊपर साइड को नीचे लाएंगे और नीचे साइड को ऊपर ले जाएंगे। फ्रंट को इसके ऊपर रखेंगे, ये देखिए इस तरह से रखेंगे। जांग वाले लाइन को इस तरह से आगे बढ़ाएंगे, हाफ इंच नीचे एक लाइन और करेंगे और इस तरह से घुटने वाले लाइन को भी आगे बढ़ा लेंगे। इसी तरह से हम मोहरी वाले लाइन को भी आगे बढ़ा लेंगे। बैक में यहाँ पर जांग के पास ढाई इंच लेंगे, उसके बाद एक इंच एक्स्ट्रा निशान लगाएंगे। घुटने के पास दो इंच लेंगे और यहाँ पर मोहरी के पास हम बैक में डेढ़ इंच लेंगे। और यहाँ पर भी जब बैक को हम शेप देंगे तो राउंड फंटी से देंगे, ये देखिए इस तरह से। इसके बाद जो एक्स्ट्रा एक इंच निशान लगा है उसको हम घुटने तक शेप देंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम राउंड करते हुए घुटने तक शेप देंगे। जहाँ पर हमने फ्लाई को हाफ इंच डाउन किया था वहाँ पर हम बैक में डेढ़ इंच लेंगे। ये देखिए इस तरह से हम डेढ़ इंच निशान लगाएंगे।
इसके बाद बैक में कमर का निशान लगाएंगे। कमर है साढ़े चौंतीस इंच, तो सबसे पहले हाफ इंच दबाव का निशान लगाएंगे। ये देखिए जो साइड दबाव रहता है उसके लिए। इसके बाद हम कमर का चौथा हिस्सा लेंगे, तो कमर का चौथा हिस्सा होगा साढ़े आठ इंच और एक सूत। तो यहाँ पर हम साढ़े आठ इंच और एक सूत लेंगे, ये देखिए इस तरह से। उसके बाद एक इंच डाट के लिए, इसके बाद दो इंच एक्स्ट्रा लेंगे। तो यहाँ पर आप ढाई इंच तक ले सकते हैं, वो आपके ऊपर है आप कितना लेंगे। इसके बाद हिप का निशान लगाएंगे, तो पेंट का हिप है उनचालीस इंच और उनचालीस का चौथा हिस्सा करेंगे पौने दस और एक इंच लूजिंग देंगे पौने ग्यारह इंच। तो यहाँ से हम पौने ग्यारह इंच लेंगे, ये देखिए इस तरह से पौने ग्यारह इंच पे निशान लगाएंगे। हिप को कमर से इस तरह से मिलाएंगे। इसके बाद एक्स्ट्रा लाइन को भी इस तरह से सीधा करेंगे, ये देखिए इस तरह से। इसके बाद ऊपर वाली लाइन को इस लाइन से राउंड करेंगे, ये देखिए इस तरह से राउंड कर लेंगे। और नीचे वाले लाइन को हिप वाले लाइन से राउंड करेंगे। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने हाफ इंच जो नीचे एक लाइन किया है वहाँ तक हम सीधा कट करेंगे। तो ये देखिए यहाँ से हम इस तरह से सीधा कट करेंगे। अब यहाँ से राउंड करते हुए देखिए इस तरह से कट करेंगे। इसके बाद कमर के पास इस तरह से कट लगा लेंगे और जहां पर हमने ढाई इंच लिया है बैक में वहां पर भी कट लगाएंगे, ताकि जब हम स्टिचिंग करेंगे तो हमें आसानी होगी। इसके बाद फ्रंट को उठाएंगे, ये देखिए इस तरह से उठा लेंगे और यहाँ पर बैक में साइड में जो ज़्यादा राउंड है उसको कम करेंगे, ये देखिए हल्का कम करेंगे। तो यहाँ पर जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट करके निकाल लेंगे। इस तरह से कटिंग करने से सीट में सलवटें नहीं पड़ती, जो बैक है वो सिलाई करने के बाद फ्रेश रहता है। तो इस तरह से हम कटिंग कर लेंगे।
इसके बाद बैक पॉकेट का निशान लगाएंगे तो ऊपर से नीचे की तरफ चार इंच पे निशान लगाएंगे, एक निशान और लगा लेंगे यहाँ पर। इसके बाद साइड से दो इंच पे निशान लगाएंगे, ये देखिए इस तरह से दो इंच। और यहाँ पर हम पॉकेट रखेंगे पौने पाँच इंच, तो जहाँ पर हम दो इंच निशान लगाए हैं वहाँ से पौने पाँच इंच निशान लगाएंगे। उसके बाद इस तरह से सेंटर करेंगे और जब सेंटर करेंगे तो दो इंच निशान लगाए हैं वहाँ से करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम सेंटर करेंगे पॉकेट को। यहाँ पर इस तरह से कट लगा लेंगे। तो दोस्तों इस तरह से साढ़े चौंतीस इंच कमर की फिटिंग पैंट की कटिंग आसानी से कर सकते हैं।